जब कोई काम ईश्वर के नाम पर उसकी प्रेरणा से किया जाता है, उसे वही पूरा कराता है। करता धरता तो वही है, इसलिए हम तो कोरे के कोरे हैं। जब कोई डंडा दूसरे को मारे तो वह काम डंडे का नहीं वरन डंडे का ही मालिक का है। इसी तरह अगर हम अपना शरीर ईश्वर को सौंप दें और उस शरीर से काम लें तो वह काम शरीर का नहीं बल्कि ईश्वर का है। जश अपजस सब उसी का है। आपका और मेरा रक्षक ईश्वर है। मुझे अपना रक्षक मानना ईश्वर की निंदा होगी। मेरा ईश्वर की आवाज़ सुन सकने का कोई दावा नहीं है, पर दुर्भाग्य से प्राप्त परिणामों को छोड़कर और किसी तरह उसकी सच्चाई साबित करने को कोई मार्ग मेरे सामने नहीं है। यदि ईश्वर अपने रचे हुए प्राणियों को यह शक्ति दे कि उसके अस्तित्व को सिद्ध असिद्ध करने का विषय बना लें, तो ईश्वर ईश्वर ही न रहे। किंतु वह उसकी शरण में अपने आप को सर्वतोभावेन अर्पित कर देने वाले आत्मनिवेदक दास को वह शक्ति अवश्य देता है कि वह कठिन से कठिन अग्नि परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाए। मैं प्रायः पचास वर्ष से अधिक समय से इस सबसे बड़े न्यायप्रिय स्वामी का सर्वतोभावेन दास रहा हूँ। ज्यों-ज्यों समय बीतता गया, उसका अंतर्नाद मेरे लिए अधिकाधिक स्पष्ट होता गया। मेरे जीवन की अंधेरी से अंधेरी घड़ियों में भी उसने मेरा हाथ नहीं छोड़ा। कितनी ही बार तो उसने मेरे ही संकल्पों के विरुद्ध मेरी रक्षा की और स्वच्छंदता का लेश भी मुझ में शेष नहीं छोड़ा। मैं जितना ही अधिक अपने को उसकी शरण में अर्पित करता गया, मैं उतना ही अधिक आनंद पाया।